नमस्कार, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम, जय हिंद साथियों, आप सभी का तहे दिल से स्वागत करते हैं यूजीसी अड्डा के इस महामंच पे। आज की सेशन प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस का सेशन है और आज मैं एक्चुअली थोड़ा डिले इसलिए हो गया क्योंकि बिहार स्टेट का रिजल्ट आ गया और जब रिजल्ट आ गया तो आप सभी जान रहे हैं कि रिजल्ट पहुंचाना एक स्टूडेंट तक ये हमारा कर्तव्य होता है और इसलिए कंटिन्यूअसली जो है हम उन स्टूडेंट्स के साथ थोड़ा सा लगे हुए थे कि ताकि उनका खुशी बांट सकूं मैं। और इस बार खुशी की बात यह है कि 10 से 15 दिन के अंदर में कंप्लीट रूप से वो सारे का सारा प्रोसेस करवा लिया बिहार स्टेट हिस्ट्री से लेकर बाकी सब्जेक्ट्स में भी, और जो रिजल्ट्स बने हैं वाकई में बहुत ही शानदार और ट्रिमेंडस रिजल्ट्स हैं। कुछ जगह पे 80% ओवरऑल मैं कहूँ, चाहे वो आपका टीजीटी हो या पीजीटी हो, उन सब का ओवरऑल जो रिजल्ट्स मुझे देखने को अभी मिला है वह है 80% अप्रोक्सीमेटली। तो these are the golden opportunities by the way. चलिए आज सभी आप सभी एक्चुअली डिले इसलिए हो गया, मैं सोच रहा था कि आज की क्लास डिले कर दूं, लेकिन नहीं, मेरा मकसद ये है कि भाई अगर क्लास में आ गए हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें हम बांट कर चलें। एक बार सभी लोग क्लास को थोड़ा सा अपने अपने सोशल मीडिया पे क्लास को शेयर कर दें। थोड़ा थोड़ा जो है सर रिजल्ट नहीं दिख रहा, थोड़ा देर बाद दिखना शुरू हो जाएगा। एक्चुअली में ना अभी ट्रैफिक बहुत ज़्यादा है, बहुत सारे कैंडिडेट्स जो है पहुंच गए हैं, तो थोड़ा सा डिले करके जो है देखिए, हड़बड़ाने की जरूरत नहीं है, रिजल्ट बहुत अच्छा है और ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी आप सभी के लिए कि बहुत ज़्यादा से ज़्यादा जो है इस बार रिजल्ट बना पाओगे। साथियों एक बार सभी लोग क्लास को लाइक शेयर करते हुए क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं, प्रीवियस के कुछ क्वेश्चंस को डील करते हैं अच्छे से, और आप लोग का शुक्रगुजार हूं कि इतने देर से आप लोग वेट भी कर रहे थे क्लास के लिए। Thank you all of you. चलिए मिलते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की तरफ। ये आपके स्क्रीन पे कुछ क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा और कोशिश कीजिएगा आंसर ढंग से करें। देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि प्रारंभिक वैदिक काल में ब्रजपति कौन होते थे? The early Vedic period who was the Brajpati? Brajpati कौन होते थे? Officer who led the battle head of the fighting hordes, वो अधिकारी जो लड़ने वाली भीड़ के प्रमुख का नेतृत्व करता था, राजा का वरिष्ठ मंत्री, या वो अधिकारी जो आदिवासी सभाओं की बैठकों का अध्यक्षता करता था, या ग्राम प्रधान। Which will be the correct answer according to you? सभी लोग फास्ट कमेंट करके बताइए क्या आंसर बनेगा। सभी लोग, ब्रजपति कौन होते थे? वाह वाह, बहुत बढ़िया सर। हिंदी की क्लासेस कब होगा? विकास पटेल, हिंदी की क्लासेस का जो मुझे आइडिया नहीं है, लेकिन हाँ जो मेरे साथ जो सेक्शन है एसएस जो आप कह सकते हो टीचर्स वाले में, उस सेक्शंस में हिंदी की भी क्लासेस होने वाली है। ठीक है, सभी लोग एक बार क्लास को ज्यादा से ज्यादा क्लास को थोड़ा सा अपने अपने सोशल मीडिया पे भी शेयर करते चलें। मैं दिल्ली कल ही आ गया था और कल आते ही जो है आप लोग की क्लासेस जो है कॉम्प्रोमाइज ना हो, ताकि जो है इसलिए मैं क्लासेस स्टार्ट कर चुका हूं। चलिए, which is the correct answer everybody? कुछ का आंसर आ रहा है डी, कुछ का आ रहा है आंसर ए। आपका जो करेक्ट आंसर होगा निशा, वेरी गुड, वो अधिकारी जो लड़ने वाली भीड़ का नेतृत्व करता था उसे ब्रजपति कहते थे। क्या बोलते थे आप उसे? That is called the Brajpati कहलाता था। This is the correct answer. Clear है सब लोग? A is correct answer. एक जगह में आ, प्रमुख बोल रहा है उसी क्वेश्चंस का, देखो जैसे घोड़े का आ, घोड़े वाहिनी का प्रमुख निरंजन, बिल्कुल सही है, ये भी करेक्ट आंसर होगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। सभी लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Question number next, question number next को अगर आप ध्यान से देखें कि निम्नलिखित में से कौन जैन भिक्षुणी बनने वाली पहली महिला थी। देखो इजी क्वेश्चन, जब इस तरह के क्वेश्चंस आपके एग्जाम में पूछा जाए कि पहली महिला कौन थी, तो मैं इसका एक एक्सप्लेनेशन देना चाहता हूं, ध्यान से आप लोग ऑब्जर्व करना चीजों को। इसकी एक्सप्लेनेशन ये है, ये जैन भिक्षुणी पूछा है। क्या पूछा है? जैन भिक्षुणी, बुद्धिस्ट भिक्षुणी नहीं पूछा गया। अगर बुद्धिस्ट में अगर आपसे पूछा जाता तो बुद्धिस्ट में कौन हो जाता? आज पहले मैं इसको ऑप्शन को ऑब्जर्व कर लूं, पहले आप लोग तो आंसर करो सभी लोग एक बार, थोड़ा थोड़ा सभी लोग अपने अपने सोशल मीडिया पे भी क्लास शेयर कर दें। आज से आप सभी की क्लासेस कंटिन्यू चलेगा, चाहे वो एप्लीकेशंस पे हो, चाहे वो पेड क्लासेस का हो, चाहे वो वाईटी की क्लासेस हो, और टीचर्स पे भी क्लासेस। टीचर्स का क्लासेस आज इसलिए डिले किया था क्योंकि रिजल्ट आना था और रिजल्ट आते आते जो है थोड़ा सा डिले हो गया, इस वजह से कल से आपका टीचर्स में भी प्रॉपर क्लासेस चलने वाला है। तो ये गुड न्यूज है आप सभी के लिए। आप अपने दोस्तों को, साथियों को इस तरह से जो है इंफॉर्मेशन दे देना कि पीजीटी हिस्ट्री की क्लासेस ऑलरेडी आपका टीचर्स अड्डा और टीजीटी पीजीटी अड्डा पे स्टार्ट हो गया है और यूजीसी की क्लासेस आपका यहाँ पे चलने जा रहा है। अब देखिए क्वेश्चन, इसमें ऑप्शन है चंदना, खेमा, सुजाता एंड त्रिशला। इसमें जो सबसे ज्यादा मुझे लगता है जो क्वेश्चंस के आंसर होना चाहिए अकॉर्डिंग टू you, आप लोग क्या आंसर कर रहे हो कि निम्नलिखित में से कौन जैन भिक्षुणी बनने वाली पहली मन, जो महिला है वो चंदना होना चाहिए according to the question. According to the question कौन होना चाहिए? चंदना। लेकिन इसका आंसर आप थोड़ा सा समझिए, खेमा कौन है? बिंबिसार की इनिशियल स्टेज में आप कई वाइफ का नाम जानते हैं, इससे यह पता चलता है कि मगध से भी क्वेश्चन पूछे गए हैं। आपने देखा, आप कौशल देवी, कौशल देवी जो कि कौशल के जो है किंग की जो वाइफ, मतलब बहन कह सकते हो, बहन थी। कौशल देवी के बाद आप कह सकते हो that is called the Chelna. Chelna के बारे में कहा जाता है कि ये वैशाली की थी और छेमा ये मद्र की थी। खेमा बोल सकते हो मद्र की थी और मद्र की ये मतलब कह सकते हो कि ये राजकुमारी थी। मद्र बोलते हैं पंजाब वाले रीजन को, तो ये तो नहीं है। सुजाता, सुजाता ये बुद्धिज्म में आपको पता होगा कि महात्मा बुद्ध को जो है मेडिटेशन से पहले कहते हैं ना, बहुत सारे लोग कहते हैं कि 49 डेज की मेडिटेशन थे, 49 डेज कुछ जगह पे आता है कि महात्मा बुद्ध ने 54 डेज भी मेडिटेशन किए हैं, लेकिन खाना खाने के 18 दिन बाद तक तो जो खाना था वो दूध और चावल, जिसे आप कह सकते हो कि खीर, वो सुजाता दी थी, किसान की बच्ची थी। त्रिशला, त्रिशला तो इनकी मदर है, त्रिशला जो है आपके मतलब आप इस तरह से महावीर की माँ का नाम त्रिशला है, महावीर का नाम, महावीर के मदर का नाम त्रिशला है। तो इस तरह से क्वेश्चंस आप जब ऑब्जर्व करोगे ना, देखने में तो बहुत इजी लगता है, लेकिन ऑब्जर्वेशन आपकी बहुत स्ट्रांग होना जरूरी है, ठीक है। क्वेश्चंस ये दो चार क्वेश्चन ही आपको इजी लगेंगे, अभी आगे हम लोग बढ़ने वाले हैं। सर यहाँ पे मास कम्युनिकेशंस के नेट की प्रिपरेशन कर रहा है कौन? मास कम्युनिकेशंस का यहाँ पे बच्चे कोई नहीं है अभी मास कम्युनिकेशंस में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चंस को अगर हम देखें ध्यान से, the term stridhan is the finest mention in which of the following text. Stridhan, stridhan का जो शाब्दिक अर्थ माना जाता है हमारे शास्त्रों में कि वो धन जो महिलाएं पहनती उनके ऊपर में जो आभूषण है वो सारे स्त्रीधन का पार्ट होता है, और उसका जो हकदार होता है उसकी बेटी होती है हकदार। याद रखिए, पहला जो हकदार होता है स्त्री धन का, जैसे कोई मेरी दादी है, उनके जो है ना गले का जो हार है या पैर है, अकॉर्डिंग टू द वैदिक एरा उसका जो हकदार होंगी वो मेरी बुआ जी होंगी। तो इस तरह से क्वेश्चन पूछ रहा है कि सबसे पहली बार स्त्री धन का कौन से किताब से पता चलता है? सतपथ, सुत्तपिटक, अर्थशास्त्र और Harshacharita, which will be the correct answer according to you? क्या आंसर हो जाएगा स्त्री धन? इस तरह के क्वेश्चन का ऑब्जर्वेशन बहुत जरूरी है, अवलोकन करना बहुत जरूरी है। सभी लोग एक बार क्लास को थोड़ा थोड़ा लाइक शेयर करते चलेंगे सभी के सभी लोग। क्या आंसर हो जाएगा everybody, which will be the correct answer? थोड़ा फास्ट। स्त्री धन का जो आंसर बहुत सारे स्टूडेंट्स अलग अलग आंसर करेंगे, इसका जो आंसर होगा संध्या, एक्चुअली में right answer will be the, कुछ जगह पे हर्षचरित्रा दिया गया है और कुछ जगह पे आपका अर्थशास्त्र दिया गया। मैं स्त्रीधन ज्यादातर अगर मैं इस दोनों में मैं ये करूं, अगर मतलब एनालाइज करूं, तो मेरे हिसाब से Harshacharita will be the correct answer. अर्थशास्त्र में भी जिक्र है, लेकिन मैक्सिमम जो जिक्र है मुझे हर्ष चरित्र में ज्यादा लग रहा है, इसलिए इसका आंसर जो होनी चाहिए वो है हर्षचरित्रा। लेकिन आप अर्थशास्त्र देखो, इसमें जो है ना थोड़ा सा वाले क्वेश्चंस हैं, इसमें अर्थशास्त्र में भी स्त्रीधन की बात की गई, लेकिन फर्स्ट अगर पूछ ले कि the first term, the first term अगर क्वेश्चन में आ जाए तब आंसर इज द अर्थशास्त्र। आप वैसे एक काम कर लो, इसका आंसर सी और डी दोनों होनी चाहिए, लेकिन आप सी को मान के चलिए। चलिए according to you C is also answer, D is also good, इसमें कोई दोहरा नहीं है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। The enormous wealth accumulated by the Nandas has mentioned by which of the following Tamil author? कह रहा है कि नंदों द्वारा एकत्रित की गई अपार शक्तियों का उल्लेख किस आरंभिक तमिल लेखक ने लिखा है। एक चीज, जितने भी साथी लोग, अर्थशास्त्र नूरी रॉन्ग नहीं है, मैंने मेरी बात आप लोग जो है ना, आप लोग यूजीसी के कैंडिडेट हो और यूजीसी की कैंडिडेट जो है आप बहुत अच्छे से बारीकी से चीजों को समझते हैं, ठीक है। मैं अभी तक जो चौथा क्वेश्चंस पे हम लोग जा रहे हैं, अभी तक इजी इजी क्वेश्चंस आ रहे हैं। इसके आगे जो क्वेश्चंस आने वाले दस के बाद वो थोड़े से अच्छे लेवल के क्वेश्चंस होंगे आपके। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे नंदों के द्वारा, जैसे आप लोग सभी जानते हैं कि धनानंद, धनानंद को हराकर जो है चंद्रगुप्त मौर्य ने पाटलिपुत्र पर कब्जा किया। इस तरह की चीजें सबको पता है। अच्छा, एक चीज और, आप लोग जितने भी कैंडिडेट यूजीसी वाले भी हैं ना, यहाँ पे जितने भी लोग सुन रहे हैं, टीचर्स अड्डा पे जो मेरी क्लासेस या टीजीटी पीजीटी अड्डा पे जो मेरी क्लासेस होगा कल से, उसमें भी आना, क्योंकि क्वेश्चंस मैं अब रख रहा हूं लेवल हाई, क्योंकि इस बार बिहार हो या एचटेट हरियाणा को हो या डी ट्रिपल एस बी का जो क्वेश्चंस के लेवल है ना, वो यूजीसी से कम नहीं है। अब आने वाले समय में ना लेवल बढ़ने वाला, तो उसमें सभी लोग तीन बजे आ जाना, डिले मत करना कोई भी कैंडिडेट। चलिए, which is the correct answer, इसका जो राइट आंसर होगा वो Kamban is correct answer. Kamban जो राइटर है उन्होंने बताया था कि धनानंद जो है has been mention by which of the, मतलब बहुत सारे, बहुत सारे इनके पास धन दौलत है, एनॉर्मस। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। हाँ, ये क्वेश्चन थोड़ा अच्छा है। चलिए, which is the correct answer, which is the correct answer. ये सारे पी वाई क्यू है निरंजन, ये सारे पी वाई क्यू है, प्रीवियस इसके क्वेश्चन है, लेकिन कुछ ही जगह पे इजी क्वेश्चन है। शुरुआत के जो कुछ क्वेश्चन है ना बहुत इजी है, ठीक है। बाद के जो कुछ क्वेश्चंस आएंगे वो टफ हैं, काफी टफ। थोड़ा स्पीड बढ़ाइए। Which one of the following statement is correct about the Rabatak inscription. होता क्या है ना कि बहुत सारे कैंडिडेट्स ऐसे होते हैं जो रिदम में होते हैं, और मेरे जितने भी यहाँ पे स्टूडेंट्स आप सभी लोग हैं, सुमन वो क्लासेस जो है तीन बजे क्लासेस हैं, और पेड की क्लासेस जो होता है वो सात से आठ का होता है, पेड की जो क्लासेस है, पेड बैचेस की। तो which one of the following statement is correct, आइए क्वेश्चंस पे। रबातक शिलालेख के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? कनिष्क और खेडेफिसिस राजाओं के बीच संबंध को बताता है, अंतिम तीन मौर्य राजाओं के बारे में जानकारी देता है, विष्णु के पूजा की आरंभिक या प्रारंभिक स्वरूप है, या प्रारंभिक तमिल इतिहास में तटीय व्यापार का वर्णन करता है। Which is the correct answer. ध्यान से देखना, मामूलानार क्यों नहीं होगा सर? मामूलनार ने इस चीज का वर्णन बहुत बाद में किया था, ठीक है। मामूलनार ने कभी भी मेंशन उस चीज का नहीं किया है। हम आपको संगम एज पढ़ाएंगे, घबराने की जरूरत नहीं, उसमें हम लोग डिस्कस करेंगे। तो इसका जो आंसर होगा, राइट आंसर इसका क्या आंसर हो जाएगा? रबातक शिलालेख के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा जो है, तो इसमें आप याद रखिएगा Rabatak is associated with the Kharaphisis, राजाओं के बीच के संबंध को बताता है। क्या आंसर हो जाएगा? That is the A is correct answer according to you. ठीक है, A is correct answer. Clear है सब लोग? आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन शुरुआत के निर्धारण के लिए बहुत उपयोगी जानकारी प्रदान करता है गुप्त काल में? बहुत बढ़िया, अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान से सॉल्व करना, आंसर मिल जाएगा। ध्यान से सॉल्व करने की कोशिश करना सभी लोग। Which will be the correct answer, ध्यान से, और डिले करके इस क्वेश्चन को नहीं, बहुत इजी क्वेश्चन है, बहुत ज्यादा इजी क्वेश्चन। थोड़ा स्पीड बढ़ाइए सभी के सभी लोग, सभी के सभी लोग स्पीड बढ़ाइए अपना। हो गया? Which is the correct answer बच्चे? अभी तक आंसर सही नहीं आया है अभी तक। चलिए बहुत बढ़िया Aditya, very good, right answer. ये क्वेश्चंस मैंने कुछ ही समय पहले आप लोगों को सॉल्व कराया था। Right answer will be the Al Biruni. याद आया कुछ? याद करो, he was considered the father of Indology. क्या बोलते हैं आप इन्हें? Father of Indology, father of Indology कहलाते हैं ये अल बरूनी। अल बरूनी का मतलब ही उस्ताद होता है, ठीक है। इसका जो करेक्ट आंसर होगा that is called the D. D वाले सभी लोग, no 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 Fahien, no, it's wrong answer. Fahien जरूर इसमें अगर मैं देखूं, इसमें आने वाला सबसे पुराना फाहियान चंद्रगुप्त सेकंड के समय में आया, ह्यूंग सेंग हर्षवर्धन के समय में आया, अल मसूदी ये इनके जस्ट बाद में, ये ऑर्डर में ही एक तरह से अल मसूदी एक तरह से अरबी व्यापारी है, ठीक है। अल बिरूनी, अल बरूनी ने विस्तृत में जानकारी हिंदुस्तान का देता है और कहता है कि शुरुआत के निर्धारण के लिए बहुत उपयोगी जानकारी प्रदान करने में अल बरूनी इज करेक्ट आंसर। कितने लोग हैं जिन्होंने डी आंसर किया है और डी वाले सभी कैंडिडेट करेक्ट। बहुत सुंदर, बहुत सुंदर बच्चे। अच्छा एक बात और, कल से कोई भी कैंडिडेट गैप नहीं करेगा, नागा नहीं करेगा कोई भी क्लासेस। मेरी कोशिश ये रहेगी कि अब जो है वक्त कम है और मैं प्रीवियस से सारा के सारा क्वेश्चंस करा दूं पहले, उसके बाद प्रैक्टिस सेट करवा दूं, और कुछ कुछ जो मुझे इंपॉर्टेंट टॉपिक लग रहा है जैसे सिनेमेटोग्राफी, ठीक है, कुछ जो है हिस्ट्रियोग्राफी, इस तरह के क्वेश्चंस का जो है ना एक सेशन, एक बंडल बना लूं और उस क्वेश्चंस को डील के साथ साथ एक्सप्लेन करते चलूं, वो ज़्यादा मुझे बेहतर लग रहा है। और मेरा इस बार का स्ट्रेटजी जो है दिसंबर के लिए ना, वो मैंने बना रखा है कि किस तरह से फॉलो करना है और आपको क्या फॉलो करना है, ठीक है। सभी साथी लोग एक बार क्लास को लाइक शेयर करते चलिएगा। मेरे क्षेत्र से, क्षेत्र के 100 करोड़ भी उचित तरीके से मेरे आज्ञाकारी नहीं है। 100 करोड़ का मतलब है कि एरिया के जो लोग होते हैं, उस व्यक्ति को पहचाने जिसकी शिकायत सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी कर रहा है।
और किससे कर रहा है, जिससे नहीं, मतलब किससे कर रहा है ये शिकायत अलाउद्दीन खिलजी, ये आपको पूछना है। सर पीजीटी हिस्ट्री की क्लासेस कब से स्टार्ट हो रही है डीएसएसबी की? सरिता, हमारी जो क्लासेस है ना डीएसएसबी की और जो बिहार वाला है वही डीएसएसबी के, के साथ चलेगा, तो आप उसमें भी जाके इनरोलमेंट ले सकते हैं। वो पाँच तारीख से स्टार्ट हो रहा है, पाँच अक्टूबर से, जिसमें मैं स्टार्ट कर रहा हूँ पंद्रह तारीख से। मेरी जो क्लासेस होगी वो पंद्रह तारीख से, बाकी हमारी पूरी टीम स्टार्ट कर चुके हैं पाँच तारीख से। वजह है कि बाकी जो सब्जेक्ट का पेपर वन का जो जो चीज़ें चलता है वो आप लोगों का चलेगा, फिर मैं आऊँगा पंद्रह तारीख से, ठीक है। चलिए, which is the correct answer? इसका जो करेक्ट आंसर होगा ना, which will be the correct answer, थोड़ा स्पीड बढ़ाते चलेंगे। विच विल बी द, एक बार थोड़ा सा आप लोग क्लास को शेयर भी कर दें, थोड़ा थोड़ा आप लोग शेयर करते चलेंगे तो ज्यादा बेहतर होगा। Which is the correct answer? Exactly सबका जो है स्टेट का भी बता दीजिए, स्टेट के लिए मोर देन सफिशिएंट वो क्लास है Suman, more than sufficient class है, you should join that batch. Bihar वाला वही बैच जिसको मैं ब्रॉड में लेके चल रहा हूँ, ये एक तरह से समझ लो रामबाण बैच एक तरह से, ऑल इन वन, ठीक है। Sir Kazi Mughisuddin, right answer is Kazi Mughisuddin, ठीक है। मुगिसुद्दीन के बारे में आप बता सकते हैं, ए इज करेक्ट आंसर. इससे शिकायत कर रहे हैं अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी की एक खास बात यह था ना कि वो पर्सनालिटी बड़ा ही दिलचस्प किस्म का है, वो किसी को भी मोटिवेट कर सकता है, किसी को भी मोटिवेट करके जो इंसान मंगोल को हरा सकता है ना, वो दुनिया को शिकस्त दे सकता था, इतना पावरफुल इंसान। लेकिन कभी भी अलाउद्दीन खिलजी को पढ़ाने वालों ने अच्छे से पढ़ाया नहीं, लिखने वाले ने कभी ढंग से लिखा नहीं उसके बारे में। सर वॉइस क्लियर नहीं आ रही, अब देखो तो जरा वॉइस, वॉइस अब ठीक है? सभी लोग एक बार फास्ट कमेंट करके बताना। निम्नलिखित में से किसकी खोज आर्यभट्ट ने की थी, की नहीं थी? क्या है भाई, आर्यभट्ट ने नहीं की थी। Okay, which one of the following not discovered by the Aryabhata? पृथ्वी एक गोला है, पृथ्वी अपनी धुरी पर घूमती है, पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है, चंद्रमा पे पड़ने वाली पृथ्वी की छाया ग्रहण के कारण बनती है। And which is the correct answer? Sir mic sound आ रही है, अब ठीक है? हाँ ठीक है। चलो गुरुजी सब सभी लोग थोड़ा स्पीड बढ़ाइए और लेट मत कीजिए आंसर देने में, तन को लेट नहीं चाहिए, स्पीड बढ़ाइए सभी के सभी लोग, थोड़ा स्पीड।
ठीक है, क्लियर है। चलिए, which is the correct answer? क्या बात है, क्या बात है, आंसर हमरा दो दो किस्म का आंसर आ रहा है सर। वराहमिहिर बोला था, बहुत बढ़िया। एक आंसर आ रहा है डी और एक आंसर आ रहा है सी, तो right answer is the D वाला। कितना कैंडिडेट लोग है जी, बहुत सुंदर। और जितने भी नए कैंडिडेट्स हैं they should also join the batches as soon as possible, don't delay. होता क्या है ना कि जो भी कैंडिडेट्स हैं जो प्लान कर रहे हैं अपकमिंग एग्जामिनेशंस की, चाहे वो जून अटेम्प्ट का हो, June attempt 2024 and December also, they should join the mega pack also. Mega pack pack का क्या है कि आप प्रीवियस ईयर्स अभी जितना भी क्लासेस हुआ प्रीवियस क्लासेस मिल जाएगी। और मैराथन का जहां तक मुझे लग रहा है कि क्रैश कोर्सेज नाम करके कोई चीज़ होता नहीं। और इतिहास के कैंडिडेट सबसे अच्छा जानते हैं कि सर अगर मैं हिस्ट्री को देखूं, अगर मैं हिस्ट्री को अगर ध्यान से स्टडी करना शुरू करूं तो हिस्ट्री इतना ब्रॉड सब्जेक्ट है, इतना ब्रॉड कि जिसका आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते हैं, ठीक है, आप उसका अंदाज़ा लगा ही नहीं सकते और कम समय पे होगा नहीं। अच्छा क्वेश्चन एक बार मैं स्टडी कर लेता हूं, रुको। Which of the following not the discovered by the Aryabhata? अच्छा, not the discovered by the Aryabhata, ये क्वेश्चन है ना, रुको एक मिनट एक मिनट, ये इतना इजी क्वेश्चन गलती कैसे हो सकता है? Not discovered, the earth is the sphere, ये डिस्कवर्ड है। The earth rotate on its axis, ये भी क्लियर है। The earth revolve around the sun, ये आर्यभट्ट ना बोला है रे। Note the shadow of the earth falling on the moon cause of eclipse. अरे बउआ लोग सी आंसर करो, ये गलत आंसर है। डी वाले सभी लोग करेक्ट नहीं है, डी इज इनकरेक्ट आंसर, वो ध्यान से जो है हो जाता है कभी कभी। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़िए। क्वेश्चन है कि सती का पहला अभिलेख साक्ष्य है, द फर्स्ट एपिग्राफिक, एपिग्राफिक लिखी सती कस्टम के बारे में आपको मैं इतना बता दूं, याद रखिएगा, इसमें बताने जैसा कुछ है नहीं, बस आपको ईयर बता दे रहा हूं, 12 से 18 एडी का है। चलिए अब बताइए कि क्या आंसर हो सकता है इसका, which is the correct answer. Sir West Bengal SET exam qualify है, क्या बात है प्रियव्रत घोष, सेट बंगाल सेट आपका एग्जाम क्वालिफाई है, ठीक है। भावना गलती क्यों, इस क्वेश्चन में गलती क्यों? भानुगुप्त का एरन इंस्क्रिप्शन मध्य प्रदेश में पड़ता है, इसमें कोई लोड नहीं लेना है इस क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर देखो, ब्रुंजिस किसे कहते हैं? What is the Burunjis, what do you mean by the Burunjis? The name of the hill tribe in Nepal, the name of the recently discovered Neolithic sites, genealogy record from the Assam, mother's goddess worship in Odisha. Right answer Nepal वाला, ए किधर गया?
किधर गया? ये नहीं होगा, कश्मीर में खोजे गए नहीं होगा। असम के वंशावली को आप ब्रुंजिस के नाम से जानते हैं। सुंदर, इजी इजी क्वेश्चन। अब आपके क्वेश्चंस के लेवल बढ़ेंगे, ध्यान से देखते चलो। हम लोग अब थोड़ा स्पीड बढ़ाते हैं। चलिए, निम्नलिखित गुप्त शासकों में किसने सबसे कम सोने के प्रतिशत वाले सोने के सिक्के जारी किए हैं? आपको मैं एक बात बता देता हूं, यहाँ पे ऑप्शन जो दिया गया है उस हिसाब से आपको आंसर करना। वैसे तो आप याद रखिएगा कि स्कंद गुप्त के जमाने में जो है सबसे ज्यादा बोला जाता है ग्रेट गुप्ता रूलरों में, इसमें लेटर गुप्ता रूलर या मतलब कह सकते हो कि स्कंद गुप्त के बाद वाले जो है ना थोड़े कमजोर शासक है, उससे रिलेटेड क्वेश्चंस पूछ लिया है। चलिए इसका आंसर बताइए। तो इसमें स्कंद गुप्त आंसर नहीं है पहली बात। अब आंसर करो सभी लोग, सभी के सभी, which is the correct answer? Right answer will be the Vishnugupta. Vishnugupta वाले कितने कैंडिडेट हैं? आज आप लोग अपना अपना स्कोर भी शेयर करते चलना कि सर हमारा स्कोर कितना आया, ठीक है। Right answer is the D. अच्छा, एक बार सभी के सभी साथी लोग क्लास को थोड़ा थोड़ा अपने अपने सोशल मीडिया पे भी क्लास को शेयर कर दें ताकि जितने भी कैंडिडेट नए हैं उनको पता चल सके। और कोशिश हमारा यही है कि यार सूरत तो बदलनी चाहिए, है ना। एक बहुत खूबसूरत सा शेर है दुष्यंत कुमार की कि ये सारी कोशिशें हैं सूरत बदलनी चाहिए, मेरे सीने में ना सही तेरे सीने में सही, आग कहीं भी हो लेकिन आग जलनी चाहिए, है ना। तो दिलचस्प तरीके से ईमानदारी से आप लोग पढ़ाई लिखाई कीजिए। यूजीसी का रिजल्ट 100% बनेगा। जितना आप लोग को मैंने मध्यकालीन और मॉडर्न पढ़ा रहा हूँ, इस समय मॉडर्न एरा पे चल रहे हैं, उससे बाहर के क्वेश्चंस नहीं आएंगे। साथ साथ टास्क दे रहा हूँ आप सभी को, तो जितना पढ़ा चुका हूँ आप लोग प्रैक्टिस करते होंगे तो कॉन्फिडेंस में आप लोग हैं वाकई में। चलिए, which is the correct answer? Sheetal, गलती तो होना लाजमी है, लेकिन कोशिश करो कि ज़्यादा से ज़्यादा ढंग से आप आंसर करने की कोशिश करो कि जो वीक है आप अपने नोटबुक में वो चीज़ लिखो कि मेरा ये वाला पोर्शन वीक है और उस पर फोकस करते चलो। चलिए, which is the correct answer? प्रशासन में महिलाओं की भागीदारी निम्नलिखित में से किस राजवंश की विशेषताएं थी? Everybody knows, not Chahmanas, Chahmanas is called this Chauhans, Chandelas not Chandelas. Chandelas में बाद में देखने को मिलता है, चालुक्य में पहले और चोल में नहीं था। आपका right answer will be the Chalukyans will be the correct answer. C is correct answer. कितने लोग हैं सी वाले? बहुत बढ़िया, अमर, कोमल, अंजलि, शीतल, बहुत बढ़िया, सब लोग सी वाले करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब तक तो खरोष्टी लिपि में लिखी गई धम्मपद की पांडुलिपि निम्नलिखित में से किस स्थान पे मिली? एक चीज सुन लो, इसका आंसर करो और एक मर, मेरा बात को ध्यान से सुनना।
एक सबसे बड़ी बात यह होती है कि जो इजी क्वेश्चन है वो बाय डिफॉल्ट भी गलती ना हो। पहला सिलेक्शन का एक तरीका बता रहा हूं, जो इस तरह के इजी क्वेश्चन है वो तो बिल्कुल भी गलती किसी भी सिचुएशन में ना हो। जो बड़े क्वेश्चन है वो तो गलती होने के चांसेस सबकी है, तो वहां पे कोशिश करना है कि रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, रीडिंग जब आप लोग मारना शुरू करते हैं, मैं बार बार कहता हूं पेड वाले स्टूडेंट को भी और वाईटी के भी कैंडिडेट को, पढ़ने की आदत जो है ना आपको आंसर करने में बहुत हेल्प करता है। टीचर्स आते हैं, अगर आपको एक टॉपिक पढ़ा रहे हैं तो ज़रूरी नहीं कि सारा उससे रिलेटेड चीज़ें कवर हो जाए, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट होता है ना, आप लोग भी जानते हैं। तो ऑलमोस्ट तभी परफेक्ट हो पाएगा जब आप रीडिंग की हैबिचुअलिटीज डालेंगे, और ये हैबिट जब आपका डेवलप होगा तो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन का जो 10 मार्क्स हैं, मतलब 5 क्वेश्चन, वो तो आपका इजी हो जाएगा। इसीलिए जरूरी है। Which is the correct answer? Right answer will be the, जल्दी से बताइए, Turfan, Kasgara, Kuchi and Khotan. Which is the correct answer? Right answer will be the Khotanwa is correct answer. D will be the correct answer. Fahan visit किया खोतान बुद्धिस्ट, ठीक है, बहुत बढ़िया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उस सुल्तान की पहचान करे जिसने टका पर टकसाल शहर का नाम रखने की प्रथा शुरू की। बहुत इजी क्वेश्चन है, बहुत easy question. Identify the sultan who started the practice of the putting the taka name of the mint town. Taka start करने वाले का नाम ही बता दीजिए। चलिए इस तरह से भी क्वेश्चंस का आंसर किया जा सकता है। Which is the correct answer? Which will be the correct answer? देखो ना, अब जहन में एक चीज आ गया मेरे कि जिद जैसा होता है ना चीजें, जिद जैसा कि भाई मेरे को ना इस बार रिजल्ट इतना ज्यादा देना है, इतना ज्यादा रिजल्ट बनाना है कि मतलब लोग जो है ना पुछारी पुछार हो कि भैया कैसे आप लोग रिजल्ट बनाए, तो इसका क्रेडिट जाएगा हमारे कैंडिडेट लोग। तो एक बार ढंग से मेहनत कर लेते हैं, जिंदगी सफल रहेगी। चलिए एक बार जिद करते हैं कि इस बार हमारा, हम सभी से इस बार का ugc net क्वालिफाई हो रहा है। अब प्रण लेंगे तभी होगा। चलिए, which is the correct answer? Right answer will be the Iltutmish is correct answer. इसे शमसुद्दीन अल्तमस के नाम से भी जानते हैं। दिल्ली का पहला जो है सुल्तान कहलाते हैं, ये रियल फाउंडर ऑफ सल्तनत एरा कहलाते हैं। इस तरह से क्वेश्चंस का आंसर आप लोग कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुल्तान स्वयं कृषि के विकास में गहरी व्यक्तित्व रुचि लेता था। उन्होंने अनाज पर जकात को समाप्त कर दिया और एक माप मानक पेश किया जो मुगल काल तक प्रचलित रहा। वो सुल्तान कौन था? अच्छा क्वेश्चन है बहुत। पैमाइश, मेजरमेंट की बात कर लिया। देखो जो मुगल काल तक प्रचलित रहा ये सुल्तान कौन था? माप, यहीं पे क्वेश्चंस का आंसर बन जाता है। सभी लोग नमस्ते, नमस्ते एवरीवन। इस क्वेश्चन को अगर हम ऑब्जर्व करें ना तो मेजरमेंट आप हमेशा पढ़ते समय जब बड़ा क्वेश्चन हो ना उसमें बारीकी से चीजें पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा देखो क्या आंसर हो सकता है। Khilji, Firoz Shah Tughlaq, Sikandar Lodi and Balban, which is the correct answer? Sir टका और जीतल इल्तुतमिश ने चलाया, बिल्कुल ठीक है। और पहला जो जीतल कॉइन है, jital coin was made up of the copper. उस समय वन टका, वन टका इक्वल टू फोर्टी फाइव जीतल वाइडली एक्सेप्ट किया जाता था। जैसे आज एक रुपये में सौ पैसे होते हैं ना, उस जमाने में एक टका में पैंतालीस जीतल होते थे। Right answer will be the Sikandar Lodi is correct answer. Clear है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अमृत कुंड, अमृत जो पी लेता है उसकी हयात बढ़ जाती, वो मरता नहीं, वो अमर हो जाता। उसी से क्वेश्चंस बना दीजिए, उसको हयात बोल सकते हैं। अमृत जो पी लिया और कुंड मतलब होता है हौज, तो क्या हो जाएगा आंसर? जल्दी से फास्ट कमेंट करके बताइए, जल्दी जल्दी, देर ना करना है, ठीक है। सभी लोग स्पीड बढ़ाइए अपना अपना, और जितने लोग नए कैंडिडेट्स हैं they should also join the, इस तरह के मैं पीपीटी और पीडीएफ क्वेश्चंस भेज दिया करता हूं मैं, और हिस्ट्री बाय जावेद सर के नाम से भी जो है आप सर्च कर सकते हैं टेलीग्राम पे, वहां पे मैं इस सब भेज दूंगा ये सारे नोट्स जो है हिस्ट्री बाय जावेद सर के नाम से। सभी लोग, which is the correct answer? Right answer will be the Hauzul Hayat. क्या हो जाएगा आंसर? Hayat. B is correct answer. देखो आज का जो क्वेश्चन है ना मेरे पास बहुत सारा है, बहुत सारा क्वेश्चन। आज थोड़ा कम क्वेश्चन रखेंगे, कल थोड़ा ज्यादा बढ़ाएंगे धीरे धीरे, ठीक है, तो घबराने की जरूरत नहीं है। अच्छा, इसमें क्वेश्चन है हस्त बिहिस अमीर खुसरो, न्यू सिफिर अमीर खुसरो। इस क्वेश्चन को थोड़ा सा देख लीजिए। नो सिफिर अलाउद्दीन खिलजी के बारे में अमीर खुसरो ने लिखा था। किसके बारे में? अलाउद्दीन खिलजी के। हस्त बिहिस भी अमीर खुसरो के ही लिखी गई किताब है। हौजुल हयात और खानेपुर निमत, ये सारी किताबें मेडियाबल पीरियड की किताबें हैं। तो इसका जो आंसर बी आपने किया, इसको ध्यान से देख लीजिएगा एक बार। Nuh Sifir is related to Khilji dynasty, इस बात को ध्यान रखिएगा। आ, सर मैंने हिस्ट्री से एमए किया है, तो क्या मैं बुद्धिस्ट, जैनिज्म और गांधीज्म से ugc NET दे सकती हूँ? मधु मेहरा, आप यूजीसी हिस्ट्री से अगर आपने किया है तो नेट भी आप जो है कोशिश करें हिस्ट्री में ही दे। शायद मुझे जहाँ तक पता है कि एमए इन बुद्धिज़्म होता है तब जाके आप फॉर्म भर पाते हैं, ठीक है। तो कोशिश आपका ये रहे कि आप जो है उस सब्जेक्ट में, गांधीयन इरा में यूजीसी थोड़ी होता है, ऐसा कोई सब्जेक्ट है क्या? Gandhian era, Jainism, Buddhism, Buddhism MA in Buddhism होता है, तो उसमें आप जो है कर सकते हैं, ठीक है। चलिए इसका क्या आंसर हो जाएगा सभी लोग थोड़ा सा फास्ट आंसर कीजिएगा। मुगल सम्राट सिंध की खाना बदोश चरवाहा जनजातियों पर नियंत्रण करना चाहते थे क्योंकि वे उन्हें इस्लाम में परिवर्तित करना चाहते थे। वे उन्हें सुहरवर्दी सूफी सिलसिले के प्रभाव में लाना चाहते थे। वे शाही आय को बढ़ाने के लिए उन्हें गतिहीन बनाना चाहते थे। वो अपने उपयोग के लिए अपने विशाल पशुधन को हासिल करना। Which is the correct answer? Easy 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 question है। Which will be the correct? थोड़ा स्पीड बढ़ाइए। एग्जैक्टली, ध्यान दीजिएगा, उन्हें इस्लाम में परिवर्तित करना चाहते थे नहीं। एक सबसे अच्छा चीज मैं आप लोग को सिखाने जा रहा हूं, ध्यान से सुनिएगा। एक बार तो सभी लोग क्लास को लाइक कर दो, जो जो क्लास को देख रहे हैं पहले वो सभी लोग क्लास को लाइक करते चलेंगे। वही उन्हें इस्लाम में परिवर्तित करना चाहते, ये नहीं होगा। आप सबसे पहले छटनी सीखो कि ऑप्शन का छटाई होता कैसे है, कौन कौन से ऑप्शन को छाटना है हमको। हमने छांट दिया ये वाला। उन्हें सुहरवर्दी सूफी के सिलसिले के प्रभाव में लाना चाहते थे, क्यों भाई? कोई मतलब नहीं है, क्यों प्रभाव में लाना चाहते? वे शाही आय को बढ़ाने के लिए उन्हें गतिहीन बनाना चाहते थे। इसका देखिए, they wanted to make them sedentary to the enhance the imperial income. Exactly ये आपका आंसर हो सकता है। वे अपने उपयोग के लिए अपने विशाल पशुधन को हासिल करना चाहते थे, ऐसा कुछ नहीं है। आपका सी वाले कितने कैंडिडेट है? C is correct answer. C वाले जितने भी, याद रखना एलिमिनेशन मेथड बहुत ज़रूरी है, और एलिमिनेशन में याद रखना एक अच्छा हिस्ट्री का कैंडिडेट वही है जो प्रेजेंट से पास्ट को आंक सके। प्रेजेंट में जो सिचुएशन है वही सिचुएशन पास्ट में भी रहा था, लेकिन तरीके थोड़े अलग हो सकते हैं, याद रखिएगा। जो प्रेजेंट को अच्छे से जिया है ना, वो पास्ट को बहुत अच्छे से जान सकता है। निम्नलिखित में से किस मालवा सुल्तान ने मांडू में एक भव्य दारुल शिफा, देखो दारुल शिफा अगर पूछ लेता दिल्ली में, ये मांडू में पूछा है। दारुल शिफा का मतलब होता है चैरिटेबल हॉस्पिटल। क्या होता है? चैरिटेबल हॉस्पिटल, हॉस्पिटल होता है। इस हॉस्पिटल का निर्माण का क्रेडिट जो है दिल्ली में और हिंदुस्तान के डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेज मतलब जगह पे शुरुआत में फिरोज शाह तुगलक को जाता है। किसको जाता है? फिरोज शाह तुगलक को। तो ये तो आपको पता चल गया कि सर तुगलक है, लेकिन इसमें पूछ रहा है कि मांडू में, तो मांडू में हो जाएगा आपका महमूद खिलजी फर्स्ट। खिलजी फर्स्ट के नाम से आप याद रखिएगा, Khilji first will be the correct answer. नमस्ते संगीता, कहाँ गायब रहते हो? बहुत सारे स्टूडेंट्स जो है बहुत दिन बाद दिख रहे हैं मुझे क्लास में। थोड़ा सा जो है ना ध्यान रखा करो, क्लास में गैप नहीं होना चाहिए। हाँ मेरा गैप हो गया, मैं थोड़ा सा बिजी हूँ अपने ज़िंदगी के तरफ भी, मतलब कहते हैं ना कि कंटिन्यू इतना मेहनत करता हूँ आप लोगों के लिए कि खुद के लाइफ का पता नहीं होता है। तो थोड़ा सा जो है ना एक अच्छा कैंडिडेट, एक अच्छा टीचर, एक अच्छा स्टूडेंट की पहचान ये है कि खुद पे भी थोड़ा थोड़ा जो है पढ़ाई करते चले। इस वजह से मैं थोड़ा बिजी था इधर।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट 19 नंबर कि निम्नलिखित में से किस राजा सुल्तान कवि को संगीत के क्षेत्र में उनकी प्रतिभा के कारण गंधर्व की उपाधि दी गई थी? बहुत इजी क्वेश्चन है, बहुत बढ़िया। गंधर्व की उपाधि सुल्तान सिकंदर लोदी, सुल्तान हुसैन सरकी, ग्वालियर के राजा Mansingh and Amir Khusro. Which is the correct answer? Which is the correct? Sir आप थियरी क्लासेस पढ़ाते हैं क्या हिस्ट्री की? ऑप्टोमेट्रिस्ट अच्छा डॉक्टर चांदनी, मैं आपको बता दूं कि मेरी क्लासेस सारी की सारी जो है ना ऑफलाइन मतलब ऑनलाइन में सारे थियरी क्लासेस चलता है, वाईटी पे नहीं, यूट्यूब पे नहीं, पेड क्लासेस में। यूट्यूब पे कुछ क्लासेस मेरी थियरीज छोटे छोटे आए होंगे, लेकिन मोस्टली क्लासेस जो है मेरी पेड क्लासेस चलता है, वो है आपका सभी थियरी। वहाँ पे कम पीवाईक्यू करवाता हूँ, बहुत कम, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Which is the correct answer? Easy question है। चलिए कुछ लोग आंसर कर रहे हैं डी, कुछ लोग आंसर कर रहे हैं बी, बाकी लोग भी आंसर्स करना शुरू करेंगे सभी के सभी। Which will be the correct answer? कुछ ने आंसर किया कि सर अमीर खुसरो। अमीर खुसरो ऐसे आंसर नहीं होंगे, Amir Khusro is not correct answer, Amir Khusro is not correct answer. थोड़ा सा फास्ट आंसर्स करते चलो एक बार सभी लोग। राइट आंसर जो हो जाएगा इसका, that is called the Sultan Hussain Sharqi will be the correct answer. Sultan Hussain Sharqi is correct answer according to your question. Sultan और कवि, ठीक है, सरकी इज कंसिडर. अच्छा, सरकी के बारे में कहा जाता है कि इन्होंने अमीर खुसरो को, शायद इन्हीं के बारे में कहा गया है कि अमीर खुसरो को अपने दरबार में इनवाइट किया था, अपने दरबार में इनवाइट किया था और उनसे बहुत कुछ सीखना चाहते थे, क्योंकि अमीर खुसरो को रागों के जनक के रूप में भी जाना जाता है। राग यमन, राग यमन के फादर ही हैं, राग यमन। कभी आप लोग अगर यूट्यूब पे पढ़ते हैं, पढ़ाते हैं, या यूट्यूब पे आपने देखा होगा, राग यमन सुनने की कोशिश करना सभी लोग। ये राग यमन, राग भैरवी में आ जाते तो बात की ये राग है, ये सभी आपके आ जाते हैं तानसेन के समय में भैरवी वगैरह, ठीक है, लेकिन राग यमन सब रागों के पिता कहलाते हैं राग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन है कि किसने बाबर का ध्यान इस ओर आकर्षित किया कि सिकंदर लोदी के शासन के दौरान हिंदू फारसी सीखना शुरू कर दिया था और बड़ी संख्या में विभिन्न पदों पर भर्ती किए गए थे। तो आप भी करें, ऐसा बताया गया। मौलाना अब्दुल्ला अजीदानी, शेख अब्दुल्ला, शेख अजीजुल्ला और Sheikh Abdul Quddus Gangohi. Which will be the correct answer? राग यमन तो तबला की इन्वेंशन। अच्छा, एक चीज़ और है कि आप लोग एक दिन बहुत सुंदर सा, मुझे अच्छा लगता है कि ग्रुप में आप लोग जब डिस्कशन करते हैं अच्छे अच्छे क्वेश्चंस का, मुझे बड़ा खुशी होता है, मैं देखता रहता हूँ, रिप्लाई बहुत लेट से करता हूँ मैं उस ग्रुप में।
तो उसमें जो आप लोग तबला और सितार की बात करते हैं, एक्चुअली में लोग पढ़ाता है, कहता है कि ये अमीर खुसरो, अमीर खुसरो नाम से एक लेटर मुगल के ड्यूरेशन में, मुगल पीरियड में एक्चुअली जो है एक अमीर खुसरो थे, खुसरो नाम से उन्होंने खोजा था। तो लेकिन क्रेडिट कोई इंसान इतना बड़ा हो जाता है, जैसे एग्जाम्पल के तौर पे उनकी पर्सनालिटी इतनी बड़ी हो जाती है कि वो क्रेडिट खा जाते हैं। उनके नाम का अगर नीचे में कोई व्यक्ति कुछ भी कर रहा है तो वो क्रेडिट नहीं जा पाता उनको। Which is the correct answer? Right answer will be the, क्या हो जाएगा आंसर? सभी लोग अभी तक जो आंसर्स आया है दैट इज दी डी, हमारे सामने आंसर्स आ रहे हैं जितने भी स्टूडेंट्स का है, that is called the Sheikh Abdul Quddus Gangohi is correct answer. D is correct answer. Clear है? D is correct answer. कुछ क्वेश्चंस और जल्दी जल्दी से देख लेते हैं। चलिए, निम्नलिखित में से कौन प्रेम मार्गी निर्गुण संत नहीं है? निर्गुण संत नहीं है, ये क्वेश्चन पूछा गया है, ध्यान से देखिएगा। सर यूजीसी की तैयारी अशोक पूछ रहे हैं, तो बीपीएससी टीचर की तैयारी हो जाएगी ना? यूजीसी की तैयारी का लेवल और बीपीएससी की टीचर्स के लेवल दोनों में फर्क है, लेकिन हाँ तैयारी बहुत अच्छा हो जाएगा अगर आप ढंग से करें तो। निम्नलिखित में से कौन प्रेम मार्गी निर्गुण संत नहीं है? तो इसमें नहीं में देखो है वाले में मुल्ला दाऊद है, कुतबन है, मंझन है। Maluk Das was not associated with the, Maluk Das का वैसे संबंध अगर मैं आपको बता दूं तो ये प्रयागराज कारा से हैं, कारा एरिया या प्रयागराज से हैं। इनके बारे में थोड़ा सा चीजें जान लीजिए। इनके बारे में, मलुक दास के बारे में, मलुक दास ज्ञान बोध के राइटर कहलाते हैं। किस चीज के? ज्ञान बोध के। ज्ञान बोध इन्होंने ही कंपाइल किया था। ज्ञान बोध लिख लो, काम आएगा। ज्ञान बोध के राइटर मलुक दास को कंसीडर किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 22, निम्नलिखित में से किसने भारत के सूफियों की जीवनियां शामिल है और लेखक ने इसे जहांगीर को प्रस्तुत किया? सुंदर क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन, सभी लोग फास्ट कमेंट करके आंसर्स करते चलेंगे। Everybody, which will be the correct answer according to you? Which is the correct answer? Suruchi Sahu, good evening, सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं। ध्यान ध्यान से एक एक क्वेश्चंस को हम लोग डील करते चलते हैं, ठीक है। Which is the correct answer? नमस्ते पूजा। सभी लोग, निम्नलिखित में से किसने आकर्षित किया है? तो अखबारुल अखयार will be the correct answer, जिसमें सूफियों के बारे में वर्णन है। आप ध्यान से सुनिएगा, अब्दुल हक मुहद्दिस, अब्दुल हक मुहद्दिस, मुहद्दिस के द्वारा इसे शुरू किया गया है। मुहद्दिस, Abdul Haq Muhaddis will be the correct answer. इस, इसमें सारे सूफियों की वर्णन बताई जाती है, किसमें? दैट इज कॉल्ड दी आपके अखबारुल अखयार में। नेक्स्ट क्वेश्चन, अच्छा आप लोगों से अगर कोई पूछ ले कि what do you mean by the मलफुजात क्या होता है, एक बार सभी लोग कमेंट करके जरूर बताना कमेंट बॉक्स में आफ्टर द क्लास कि what do you mean by the मलफुजात, मलफुजात किसे कहते हैं?
सोलहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध के मुगल स्कूल के शाहनामा की सचित्र प्रति निम्नलिखित में से किस राजकुमार रईस के पुस्तकालय में तैयार किया गया था? इजी क्वेश्चन है, this is the very easy question. सभी लोग फास्ट आंसर्स करते चलेंगे कि the illustrated the copy of Shahnama of the late 16th century of Mughal school was the prepared at the library of which of the following prince or noble, which will be the correct answer. इसके जो राइट आंसर होगा ना, ये मुगल शहजादा इसलिए कहलाते क्योंकि अकबर ने उनकी माँ से शादी कर ली थी। उन्हें खाने खानन के नाम से टाइटल से भी जाना जाता है, that is called the Abdul Rahim Khan Khana. Abdul Rahim Khan Khana is consider right answer will be the Abdul Rahim Khan Khana. D is correct answer साथियों, क्या हो जाएगा? D is correct, note C, D is correct answer. एक दो क्वेश्चन और भी खींच लेते हैं जल्दी से। रत्न काटने की शक्ति के लिए बेल्ट ड्राइव के उपयोग का सबसे पहला उल्लेख निम्नलिखित में से किस यात्रियों का विवरण है? क्या कह रहा है? The earliest mention of the use of the belt drive for the powering gem cutting. Okay okay, traveller accounts. तो आपका ऐसा जेम कटिंग के बारे में पीटर मुंडी और Mannrich, no, Bernier and Manucci, no, Tavernier and Fryer. आपका जो आंसर होगा that is the C will be the correct answer. C is correct answer. सुंदर, आप लोगों का आंसर साफ साफ दिख रहा है, सभी लोग बहुत अच्छा कर रहे हो, बढ़िया, बहुत बढ़िया आंसर है आप लोगों का। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट 25 पे हम छोड़ रहे हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक ही कार्य को में पाए जाने वाला मध्यकाल भक्तों के पहला ज्ञात है? अच्छा, इसका जो है आंसर जो हो जाएगा, देखो कि earliest known account for the medieval bhaktas found to be the single work. अच्छा, एक किताब में सारे भक्त के बारे में भक्तमाल में मेंशन किया गया। अब ध्यान से सुनो, भक्तमाल के बारे में थोड़ा सा आप लोग ध्यान दीजिएगा। भक्तमाल ब्रज भाषा में लिखी गई। कौन से भाषा में? ब्रज भाषा में लिखी गई है भक्तमाल। और भक्तमाल के बारे में एक पॉइंट और लिखिएगा, इसमें 200 से अधिक संतों का वर्णन है। कितने? 200 से अधिक संतों का वर्णन है। एक पॉइंट और बनता है यहाँ पे, इसके राइटर नवदास को कहा जाता है। नवदास जो है इसके राइटर है, कंपोजर है। तो लिख लो इतना, और उसके बाद चलते हैं आपके कुछ इंपॉर्टेंट क्वेरीज के ऊपर में। सभी लोग ध्यान से इसको लिख लीजिए। क्लास कैसा लगता है जरूर कमेंट करके बताया करो भैया लोग, सभी साथी लोग। वजह है कि ताकि हम भी मोटिवेटेड होते रहें आप लोगों के कमेंट्स देख के। और देखिए ध्यान से, कुछ चीजें हैं जो क्लास के बारे में मैं बता देता हूं, और क्लास के बारे में थोड़ा सा जानना जरूरी है आप लोगों को कि adda247 इस तरह से सर्च कर लेते हैं, हमारा कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। इस तरह के इंटरफेस में ऑल कोर्सेज में जाएंगे, यूजीसी वाले में जाएंगे तो आप यूजीसी वाले में आप यहाँ पे net history दिख रहा होगा कॉमर्स के जस्ट नीचे। अच्छा, इत्तेफाक की बात यह है कि डबल वैलिडिटी है अभी हमारे सारे कोर्सेज पे। आप यहाँ पे जो जितने भी कोर्सेज है देख सकते हो।
आप जून अटेम्प्ट के लिए ये बैचेस हैं जो जून के लिए तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, या आप जो है डबल जो मेगा पैक है इसमें आप पेपर वन और पेपर टू दोनों देख सकते हैं। इसमें क्या होता है, डबल वैलिडिटी का मतलब सिक्स प्लस सिक्स होता है, मतलब छः महीना प्लस छः महीना आपको एक्स्ट्रा मिलता है तैयारी के लिए। तो हम यहाँ पे आपको दिखा देते हैं वाई सिक्स टू एट, ये आपने अप्लाई किया, अप्लाई करते ही ये कोर्स का रेट काफ़ी डाउन हो गया, ठीक है। इस कोर्स को आप इस कोड के थ्रू आप कोर्सेज को खरीद सकते हैं, ठीक है। तो इतना ही मैं कहूँगा, बाकी तो आप खुद ही समझदार हैं। कोर्स में कब इनरोलमेंट ले ले, जून अटेम्प्ट के लिए आपका मोर देन सफिशिएंट है। साथियों इसी के साथ हाँ डेफिनेटली आपकी रोज क्लासेस होगी। इसी के साथ अलविदा लेता हूँ। जय हिंद, जय भारत साथियों, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, ठीक है। तब तक बने रहें आप यूजीसी अड्डा पे। नीचे सर।